Hello everyone, I welcome you all in Gangotri Group of Schools. I am Vishal Tyagi, Faculty of Mathematics. तो बच्चों अभी हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ने जा रहे हैं, that is property number 4, right. उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है। तो देखिए प्रॉपर्टी क्या है, property number 4। Property number 4 ये बोल रही है कि भाई अगर एक डेफिनेट इंटीग्रल इसको सॉल्व करना है a to b f x d x, तो ये इक्विवेलेंट है किसके, a to b limit same है, फंक्शन चेंज किया है, मतलब फंक्शन भी सेम है, जस्ट सब्सटीट्यूशन किया है, a plus b minus x, ठीक है, मतलब this plus this minus x. अगर मैं इतना कर दूंगा तब भी x की जगह क्या रख दिया, a plus b minus x, तब भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। दो तरीके से इसे मैं प्रूव कर सकता हूं आपके सामने। एक तो ये कि देखो इसमें x को लेट से पुट करते हैं a plus b minus t, put करके देखते हैं तो dx इक्वल टू क्या आएगा, माइनस डी टी, ये तो कांस्टेंट है, राइट, ओके। लिमिट्स क्या आएंगी देखते हैं, a को पुट करो तो क्या आएगा, b, b को पुट करोगे तो a आएगा, तो लोअर लिमिट b हो गई, अपर लिमिट a हो गई, क्लियर। F के अंदर कौन आ गया, a plus b minus t, और यहाँ पे आ गया minus d t. And you know very well कि माइनस के साथ आप लिमिट्स को चेंज कर सकते हो, और ये बन जाएगा a से b f of a plus b minus t d t. तो इतना तो क्लियर हो गया सबको कि हाँ यहाँ पे अगर x की जगह a plus b minus x मैं पुट कर दूंगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बन जाएगा। ऑल राइट गाइस, ठीक है। तो अभी आगे आते हैं, अभी ग्राफिकली देखते हैं इसे। देखो एफ एक्स, एफ एक्स का कोई ये ग्राफ बना लेते हैं, लेट से मान लो ऐसा ग्राफ है, ए से बी, एक मिनट रुको, थोड़ा सा अलग बना रहा हूं जो तुम्हें दिख जाए चीजें, ये क्लियर। ये मान लेते हैं x इक्वल टू ए है, ये है x इक्वल टू बी, ये ग्राफ है y equal to f x. अब मैं ग्राफ बनाने जा रहा हूं y equal to f of a plus b minus x का, राइट। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले f of minus x का ग्राफ बनाऊंगा, फिर उसमें a plus b ऐड करूंगा उसके इनपुट में, ठीक है। वो तुम्हें पता ही है शिफ्टिंग किधर होनी चाहिए किधर नहीं। अभी देखते हैं। देखो सबसे पहले f of minus x मतलब रोटेशन हो जाएगी, ठीक है, रोटेट हो जाएगा ग्राफ, और it would be like this कि भाई ऐसे, ऐसा हो जाएगा कुछ। और ये बन जाएगा कौन, x equal to minus A, और ये x equal to minus B सबसे पहले, ठीक है। अब a प्लस बी यूनिट इसको आगे शिफ्ट करना है, समझ गए क्या? A प्लस बी यूनिट कहां पे आगे, भाई ऐसे देख लो, ये किसका ग्राफ है, y equal to f of minus x. X को जीरो डालूंगा तो f को इनपुट क्या मिलेगा, जीरो। मतलब इनपुट जीरो कब मिलेगा, जब x को क्या पुट करूंगा, a प्लस बी। इसका मतलब x इक्वल टू जीरो कहां पे पहुंच गया है, a प्लस बी पर, ठीक है। इसका मतलब आगे आगे शिफ्ट हो जाएगा a प्लस बी। इसलिए तो डिपेंड भी करता है कि जो a प्लस बी है वो पॉजिटिव है नेगेटिव है, लेकिन यहाँ पे दिख रहा है जो हमने कंसिडर किया है वो पॉजिटिव लिए हैं दोनों, ठीक है। तो ऑब्वियसली a प्लस बी जो होगा वो पॉजिटिव होगा, आगे शिफ्ट कर जाएगा ग्राफ, तो आगे शिफ्ट कर जाएगा, दैट मीन्स कितने यूनिट आगे जाएगा, obviously a plus B unit. तो देखते हैं, देखो जब मैं इसको a प्लस बी यूनिट आगे शिफ्ट करूंगा तो यहां से यहां तक कितना है, यहां से यहां तक की डिस्टेंस कितनी है, a, और इसको कहां जाना है, a प्लस बी यूनिट। तो जब a यूनिट तो ये यहां तक जाएगा, उससे आगे कितना चलना पड़ेगा इसको, b, तभी तो a प्लस बी कवर होगा। जब ये आगे मूव करना शुरू होगा तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस तो a है, इससे आगे कितना चलना पड़ेगा, b, ठीक है। तो मैं इसे शिफ्ट कर रहा हूं आगे, कुछ ऐसा ग्राफ होगा, ठीक है। और ये वाला, ये वाला जो पॉइंट है ये कहां पे होगा, आ, जो ये अपना y एक्सिस है उससे कितनी डिस्टेंस पे होगा, ऑब्वियसली b, क्योंकि a प्लस बी यूनिट आप शिफ्ट कर रहे हैं। क्लियर? और पॉइंट तो वहीं का वहीं रहेगा ना, कहीं इस जगह ये हो जाएगा x इक्वल टू बी। ये जो x equal to minus A था वो किस में कन्वर्ट हो गया बच्चों, x इक्वल टू बी में। और जो ये x equal to minus B है तो मतलब समझो यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो b यूनिट्स है, और शिफ्ट कितना करना है, a प्लस बी। तो मतलब x axis, sorry, y axis से कितना आगे जाएगा, ऑब्वियसली a यूनिट्स, राइट। तो जब ये पॉइंट पहुंच जाएगा यहाँ पे और इसके कोऑर्डिनेट बन जाएंगे a। इसका मतलब देखो हुआ क्या है, ग्राफ की नेचर चेंज हो गई है, ये बात तो बिल्कुल सही है। जो a था वो b बन गया, जो b था वो a बन गया, ऐसा कुछ भी हुआ है, ठीक है। लेकिन ध्यान से अगर देखोगे, ध्यान से अगर देखोगे एरिया वही का वही है। देखो बस ये, ये शेप, ये एरिया देखो यहां पे भी एरिया चेंज नहीं हुआ है। समझ गए मेरी बात? पहले यहाँ पे देखो डिक्रीजिंग था, फिर इंक्रीजिंग हुआ। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग है, सेम ही टाइप का कर्व, बस चीजें थोड़ी सी चेंज हो गई। यहाँ पे ऐसे जा रहा था, ये इधर से आ रहा है ऐसा। क्लियर है? मतलब ये समझो ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट यहाँ पे है और ये वाला पॉइंट यहाँ पे है, बस इतना चेंज हुआ है। एरिया पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, आपको क्लियरली दिख रहा होगा। सही है बच्चों? तो ग्राफिकली भी हमने देखा कि हाँ ये तो बात सही है कि अगर मैं एफ एक्स को ए से बी में इवेल्युएट करूँ या f of a plus b minus x को ए से बी में इवेल्युएट करूँ, both are same thing, right बच्चों? तो बस ये एक हमारी इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। मैक्सिमम टाइम इस प्रॉपर्टी का यूज होता है, सबसे ज्यादा इस चैप्टर में जो प्रॉपर्टी यूज होती है वो ये है, याद रखें, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग सी प्रॉपर्टी है। तो अभी हम क्वेश्चंस देखेंगे कि कैसे इसको, अ, यूज किया जाता है, ये देखेंगे। ऑल राइट बच्चों, ठीक है। तो जल्दी से इसको उतार लो, उसके बाद मैं क्वेश्चंस के जरिए आपको दिखाता हूँ कि कैसे इसको यूज करना है। Then pause the video and note it down fast. चलिए बच्चों क्वेश्चंस देखते हैं जल्दी से। अ, जैसे क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, जीरो से pi by two sine cube x upon sine x plus cos x. अभी ध्यान से देखिएगा कैसे इन क्वेश्चंस को इनके अंजाम तक पहुंचाया जाता है। देखो ध्यान से, बिल्कुल एक एक तरीका आपको सीखना है, फिर अपने आप दिमाग चलना शुरू हो जाएगा। एक बार सीख लो। जैसे ये दिया है, सबसे पहले इसे ना एक नाम दे दो आई, इस इंटीग्रल का नाम दे दिया मैंने I, let's say its name is I, okay. अब मैं वही वाली प्रॉपर्टी लगा रहा हूं, ऑब्वियसली नाम तो वही रहने वाला है, जीरो से पाई बाई टू। अब देखो क्या है property, a plus b minus x, लेकिन यहाँ पे ए कौन है, जीरो, क्या प्रॉब्लम है, देयर इज नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो a plus b pi by two minus x, बात समझ आएगी। जो a प्लस बी है इस बार वो पाई बाई टू है, क्योंकि ये तो जीरो है, तो this plus this that is pi by two and minus x. Alright guys, ठीक है। डिवाइडेड बाय पूरे फंक्शन में आपको ये सब्स्टिट्यूशन करना है, बिना सोचे समझे। बहुत आर सेम थिंग, यही बताया है हमने लास्ट प्रॉपर्टी में आपको, ठीक है, ओके। तो ये अब किसमें कन्वर्ट हो गया, ध्यान से देखना, ये कन्वर्ट हो गया है, ये क्या बन गया, कॉस क्यूब एक्स, और नीचे cos x plus sine x. अभी ध्यान से देखो, जो ऊपर और नीचे वाला फंक्शन है उसमें जो अपना डिनोमिनेटर है वो सेम है, डिनोमिनेटर जो है वो सेम है। अब इसका मैं फायदा उठाने जा रहा हूं, न्यूमिनेटर डिफरेंट है लेकिन डिनोमिनेटर सेम है बच्चों। मैं क्या फायदा उठा रहा हूं, मैं इन दोनों को ऐड कर रहा हूं, ये वन है ये टू है, तो लेट्स ऐड देम, ठीक है। One plus two that is two I, two I कितना हो जाएगा, देखो इंटीग्रल की लिमिट सेम है तो ऑब्वियसली इनको कंबाइंड किया जा सकता है। जब मैं ऐड करूंगा तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, sine cube x plus cos cube x, क्योंकि डिनोमिनेटर तो सेम ही है, sine x plus cos x. बात क्लियर है सबको? आई थिंक क्लियर होगी। इन दोनों को ऐड किया है बस, this and this, denominator same है, लिमिट सेम है, तो ऐड कर सकते हो, कंबाइन कर सकते हो। कंबाइन किया, यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा ये क्या बन रहा है। बहुत इजीली मैं इसको अब सॉल्व कर पाऊंगा क्योंकि इसका फॉर्मूला तुम जानते हो। चलो मैं लिख देता हूँ, sine x plus cos x and ये बनेगा क्या, sine square x plus cos square x plus नहीं minus sine x into cos x divided by sine x plus cos x. Clear है मेरी बात? अब देखो ये हो गया कट, ये बचा ये। अब इसको मैं सॉल्व करके दिखा रहा हूं आपको ऊपर, तो टू आई बच्चों बराबर है जीरो से पाई बाई टू, ये हो गया वन। देखो वन माइनस क्या, sine x into cos x, one by two से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, चलो दिखा देता हूं, ठीक है ना, ये डी एक्स, तो टू आई जीरो से pi by two one d x minus, इसमें टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करूंगा अगर, तो ये बनेगा क्या, sine two x d x. तो two I is nothing but pi by two यहाँ पे, और यहाँ पे वन बाई टू, इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, one by two cos two x, वो भी माइनस के साथ, तो माइनस माइनस हो जाएगा plus. Integral of sine x क्या होता है, माइनस ऑफ कोस एक्स, लेकिन यहाँ साइन टू एक्स है तो वन बाई टू भी आएगा, यू नो वेरी वेल, ठीक है। तो ये आ गया हमारा, तो आई कितना आ गया पाई बाई फोर, और ये कितना है pi by one by eight cos two x and zero से पाई बाई टू।
अच्छा लिमिट यहाँ पे भी लगा सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। ऐसा नहीं कि पहले आई बनाना पड़ेगा तब लिमिट लगेगी, वो मैंने लिख दिया तो कोई नहीं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो अब लिमिट लगा लो, ये तो पाई बाय फोर ही रहेगा, और ये कितना बनेगा one by eight, pi by two डालो ये तो पाई मिलेगा, कॉस पाई कितना होता है minus one, and minus of cos zero that is also one. तो बच्चों ये आ गया pi by four minus one by four, तो pi minus one by four. Clear है मेरी बात? तो बस ऐसे ही ये क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। मतलब एक का नाम आई दो और फिर ये प्रॉपर्टी लगाओ, उसके बाद दोनों आई को ऐड कर दो, तो कई बार मैक्सिमम टाइम इंटरेस्टिंग चीजें हमें मिल जाती हैं। ये क्वेश्चंस कई बार सॉल्व होने लायक नहीं होते हैं, लेकिन प्रॉपर्टी लगाने के बाद क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। ऑलराइट, ठीक है। तो अगर आप इनडेफिनेट इंटीग्रल से इन क्वेश्चन में आ, मतलब जो ये क्वेश्चंस लिखे हैं मैंने कुछ, अगर यहाँ पे आप इनडेफिनेट इंटीग्रल का यूज करेंगे तो दिक्कत आएगी। तो इसलिए डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये अच्छे खासे क्वेश्चन को बहुत ईजी बना देती हैं। ऑलराइट बच्चों, तो इन बात का ध्यान रखें। ये प्रॉपर्टी ऑब्वियसली जब आप लिमिट्स दी जाएँ तभी आप लगा सकते हो। तो इनडेफिनेट इंटीग्रल और definite integral both are different things, ठीक है ना, दोनों अलग अलग है। तो इसलिए ये प्रॉपर्टी सिर्फ कहाँ पे एप्लीकेबल होंगी, ऑब्वियसली डेफिनेट इंटीग्रल में, क्योंकि उनकी जो लिमिट्स हैं उन्हीं की प्रॉपर्टीज हैं ये। ऑलराइट, चलिए जल्दी से इसको कॉपी कीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जल्दी से। देखो नेक्स्ट है ये minus pi by two to pi by two one upon two zero zero seven x plus one into sine two zero two zero x. ध्यान से देखिएगा, बहुत इजी है। अब देखना ध्यान से कि दिमाग कैसे लगाया जाता है। देखो मैंने जैसे ही ये लिखा, बात सही है, ठीक है। अभी समझना, अंडरस्टैंडिंग बनाना। जब कभी आपको एक्सपोनेंशियल फंक्शन दिखे, ध्यान से, इन सॉरी डेफिनेट इंटीग्रल में इस टाइप के एक्सपोनेंशियल फंक्शन दिखे। देखो आगे क्वेश्चंस में भी कुछ होगा शायद, नहीं अभी नहीं है, मैं दिखाऊंगा, आगे दिखा दूंगा। Exponential function is like two zero zero seven x, या कुछ ऐसा दिया जाता वन अपॉइंट टू की पावर एक्स प्लस वन, ई की पावर एक्स प्लस वन, इस टाइप के, और विद ट्रिग्नोमेट्रिक एक्सप्रेशन या कोई और भी हो चलेगा। तो ध्यान से एक तरीका देखना कि इससे कितना फायदा होता है।
ये सिर्फ तभी एप्लीकेबल है जब सिमेट्रिकल लिमिट हो, मतलब दिमाग में आने की बात कर रहा हूं मैं सिर्फ, कि दिमाग में क्यों आएगा कि ये वाली प्रॉपर्टी लगानी चाहिए, ठीक है। एक तो सबसे पहली बात डेफिनेट इंटीग्रल का अगर कोई भी क्वेश्चन है तो ये वाली प्रॉपर्टी तो आपको लगा के देखनी ही देखनी है, ये समझ लो। ये प्रॉपर्टी नंबर जो फोर है ये तो एक बार लगा के देख ही लो अपने दिमाग दिमाग में कि क्या कुछ फ़ायदा हो रहा है, मैक्सिमम टाइम हो जाता है इसलिए, ठीक है। तो मैंने क्या किया, देखो दिस प्लस दिस क्या होगा, zero minus x, a plus b minus x means यहाँ पे कितना होगा, zero minus x, that is minus x. X की जगह अगर मैं माइनस एक्स पुट कर दूं, बात समझ आ रही है, मैं दोबारा बता रहा हूं, मैंने क्या बताया था कि सब्स्टिट्यूशन कर सकते हो, एक्स को a plus b minus x से रिप्लेस कर सकते हो। तो यहाँ पे a प्लस बी जीरो है और माइनस एक्स, तो सिर्फ x को किससे रिप्लेस करना है, माइनस एक्स से। तो जब मैं इसको x को माइनस एक्स से रिप्लेस करूंगा तो इस पर कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, इस पे नहीं, इस पे नहीं, ये पूरी क्वांटिटी एज इट इज रहने वाली है, ठीक है। अभी ध्यान से सम-, समझिएगा, क्लियर है? ओके, अब देखो ध्यान से मेरी बात को समझो। मैं क्या कह रहा हूं कि इस पे इफेक्ट पड़ेगा, इसमें x की जगह माइनस एक्स हो जाएगा, और ये बहुत इंटरेस्टिंग है। देखो अगर मैं यहाँ पे टू की power minus x plus one कर दूं तो इससे क्या फायदा होगा, इस चीज को मैं ऐसे लिख सकता हूं, टू की power x one plus two की पावर एक्स लिख सकता हूं कि नहीं भाई, कैसे, ये देखो इसको ऐसे लिख लिया, टू की पावर माइनस एक्स को लिख लिया वन अपॉन टू की पावर एक्स प्लस वन, तो एलसीएम लो और टू ऊपर आएगा। बात समझ आई क्या? ओके, अब ध्यान से देखो, अगर मैं इसको एंड इसको इनिशियल वाले को ऐड कर दूं तो ऊपर बनेगा टू की power x plus one, two की power x plus one, that is one. ये फायदा होता है एक्सपोनेंशियल फंक्शन जब हमारे पास अवेलेबल होते हैं, समझे? मेरे पास ये दिया गया, मैंने a plus b minus x वाला यूज किया और बन गया टू की पावर माइनस एक्स। फिर मैंने इसको थोड़ा सिंप्लीफाई किया, ये आ गया। अब ये भी आई है और ये भी आई है, वही वाला केस है। अगर इस पे इंटीग्रल लगा है तो दिस, ये भी आई है और सब्स्टिट्यूशन के बाद भी आई है। अब इन दोनों को जब मैं ऐड करूंगा, टू आई लिखूंगा, तो ऊपर क्या बनेगा, टू की power x plus one, two की power x plus one equal to क्या आ जाएगा, वन। मतलब जो ये एक्सपोनेंशियल वाला जो एक्सप्रेशन है वो गायब हो जाएगा, और ये बहुत फायदेमंद है। ऑलराइट, तो इन चीज़ों को आप दिमाग में रखें कि हाँ ऐसे कुछ फ़ायदा हो सकता है। अच्छा, ये काम सिर्फ तभी करना है क्या?
देखो इसमें तो करना ही करना है जब सिमेट्रिकल लिमिट हो। अगर सिमेट्रिकल लिमिट नहीं है तो इट डज नॉट मीन कि आपको ट्राई नहीं करना है, ट्राई करके देखो। हो सकता है कि उस क्वेश्चन को ऐसे बनाया गया हो कि वहाँ पे जो लिमिट गिवन है उसके हिसाब से वो कन्वर्ट हो रहा हो, ठीक है। तो आपको लगा के देखना है बस। फायदा मैंने अभी आपको दिखाया कि क्या आपके दिमाग में रहना चाहिए कि भाई अगर मैं इसमें a plus b minus x लगाऊँगा तो इसके क्या फायदे मिलेंगे मुझे। एकदम से मुझे दिख रहा है, देखो ये एज इट इज रहने वाला है, इस पे माइनस एक्स आएगा तो इसको मैं कुछ ऐसे लिख लूंगा, फिर जब दोनों को ऐड करूंगा तो ये तो कॉमन आ जाएगी चीज और ये बनेगा वन। अब मैं करके दिखा रहा हूं यही काम, ठीक है। उससे पहले मैं इसको हटा देता हूं। तो देखिए बच्चों जल्दी से देखो, minus pi by two pi by two, वही वाला काम कर रहा हूं मैं, अपने हिसाब से लिख लेना। फिर ये आ गया माइनस एक्स प्लस वन और ये एज इट इज, इस पे कोई भी इफेक्ट नहीं है, ये इनटू में प्रोडक्ट में minus x minus x d x. बात समझ आई? इस माइनस का कोई काम नहीं है, इस माइनस का कोई काम नहीं है, इस माइनस का कोई काम नहीं है, क्योंकि एवन पावर है, कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये चीज़ तो एज इट इज है। अच्छा ये आई था तो ये भी ऑब्वियसली I है, ठीक है। अब इन दोनों को ऐड करो जल्दी से। इन दोनों को जब मैंने ऐड किया, ये समझ आ रहा होगा तुम्हें शायद कि इसे तो मैं कॉमन ले लूंगा, <clears throat> ये तो आ गया कॉमन, ये माइनस एक्स को गायब कर दिया मैंने क्योंकि कोई फायदा नहीं है उसका, समझ गए ना, इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब इसको मैंने ऐसे लिखा है एक्चुअल में टू जीरो जीरो सेवन की power x upon one plus two zero zero seven की पावर एक्स लिख सकता हूं इस चीज को ऐसे। और अब जब मैंने ऐड किया होगा तो ये क्या बनेगा, one plus two zero zero seven की power x and one plus two zero zero seven की पावर एक्स। ये कट हो गया, वन आ गया, सिर्फ क्वेश्चन कितना बचा देखो ध्यान से, two zero two zero x plus cos two zero two zero x d x. ये टू आई के इक्वल है ना, हाँ, दोनों को ऐड किया है तब ये मिला है। ऑल राइट, ओके, तो अभी हम आगे बढ़ रहे हैं, ये ध्यान से देखिए, ध्यान से देखो। अब यहाँ पे, यहाँ तक क्वेश्चन आ चुका है, अब क्या करें? अब भी ये इजी थोड़ा ही हो गया है, तो अभी क्या करना है? तो बहुत इजी है ये, अब भी बहुत इजी है। अभी ध्यान से देखिए, आ, तुम्हें पता चल रहा है सिमेट्रिकल लिमिट्स हैं। अच्छा, एक ही क्वेश्चन में एक से ज्यादा प्रॉपर्टीज लग सकती हैं, ये बात ध्यान रखें। तो प्रॉपर्टी नंबर I think 3 थी शायद, ठीक है ना। तो प्रॉपर्टी नंबर, एक मिनट मुझे याद नहीं आ रहा है, जो भी है प्रॉपर्टी अकॉर्डिंगली आप लिख लेना। मेरे ख्याल से ये फिफ्थ होगी, इसे फिफ्थ नाम देना चाहिए था, फोर्थ हम पहले पढ़ चुके हैं, तो अपने हिसाब से देख लेना। मैं तो तुम्हें ऐसे बताता हूँ कि भाई ये देखो सिमेट्रिकल है अबाउट ओरिजिन, तो सिमेट्रिकल में अब मुझे ऐसा भी सोच लेना चाहिए कि भाई ये फंक्शन कैसा है, इवन फंक्शन है कि नहीं, बोलो इवन है या नहीं। एक्स को अगर माइनस एक्स डालो तो कोई इफेक्ट पड़ता है क्या? नहीं। इवन फंक्शन है, यस। तो इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या, it is nothing but two times of zero से पाई बाई टू, जो सेकेंड लास्ट प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी, सही बात है। ट्वाइस कर देते हैं जब इवन फंक्शन होता है, सिमेट्रिकल लिमिट होती है। ऑड होता तो जीरो बोल देता मैं, इवन था तो इसलिए क्या किया, ट्वाइस ऑफ जीरो से pi by two this. Clear है? ओके। अब देखो, अब ध्यान से देखो, फिर से मैं ये अपनी लास्ट प्रॉपर्टी, सेकंड लास्ट नहीं, लास्ट प्रॉपर्टी फिर से यूज करूंगा। कितनी बार यूज कर लो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखो ध्यान से देखो, अब क्वेश्चन जो बचा है देखो टू से टू कट जाएगा, यहाँ पे टू आई है, ये टू है, तो एक्चुअल में अब क्वेश्चन यहाँ पे आके रुक गया है, जीरो से pi by two sine two zero two zero x upon cos two zero two zero x plus sine two zero two zero x d x. ठीक है, यहाँ पे आके क्वेश्चन रुका हुआ है। अब मैंने फिर से वही, फिर से वही, वही क्या, एफ एक्स को f of a plus b minus x रखने वाला केस, ठीक है, ये वाली प्रॉपर्टी यूज की, और ये लिमिट तो एज इट इज रहती है, और ऊपर क्या बन जाएगा, कॉस एक्स, नीचे जहां कॉस था वहां पे साइन बन जाएगा, जहां साइन था वहां पे कॉस बन जाएगा, लेकिन रहेंगे सेम ही, डिनोमिनेटर जो है वो सेम है। तो दोबारा से ऐड करो तो इंटरेस्टिंगली आपको दिख रहा होगा न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों कटे जाएंगे। मतलब टू आई की अगर बात करूं तो जीरो से पाई बाई टू ऊपर Two zero two zero x cos two zero two zero x upon में sine two zero two zero x plus cos two zero two zero x d x. ये कट हो गया पूरा और ये आ गया जीरो से pi by two one d x, that is pi by two. तो आई की वैल्यू बच्चों आ गई पाई बाई फोर, बात खत्म हो गई। आई की वैल्यू कितनी आ गई? पाई बाई फोर। समझ आया? तो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, एक ही क्वेश्चन में ज़्यादा बार भी हम लिमिट लगाते हैं। अच्छा, दिमाग में कहाँ आए कि यहाँ पे लगाना चाहिए या यहाँ पे नहीं? देखो इंटरेस्टिंग है कि यहाँ पे साइन, यहाँ पे कॉस, ऊपर क्या है साइन। तो जब मैं जीरो से देखो यहाँ पे माइनस एक्स डालूंगा तो एज इट इज रहने वाला है, तो इवन फंक्शन था तो मैंने ये वाली प्रॉपर्टी लगाई। अब इस केस में मेरे दिमाग में ये वाला स्टेप आना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो नीचे क्या है साइन कॉस, ऊपर क्या है ओनली साइन। अगर मैं जीरो से पाई बाई टू मतलब a plus b minus x लगाऊंगा तो मुझे एकदम अलग ही दिख रहा है कि ऊपर तो कॉस बन जाएगा, नीचे वाला एज इट इज रहेगा। तो कमाल की बात है, जब दोनों को ऐड कर दूंगा साइन प्लस कॉस कुछ ऐसी टर्म बनेगी और नीचे भी साइन प्लस कॉस ही है, तो कट हो जाएगा बहुत ईजीली। ये चीज़ें एकदम से अपने आप दिमाग में आ जानी चाहिए, ये स्टेप देखते ही समझ आ जाना चाहिए कि ओके इससे तो मैं सीधा जीरो से pi by two one d x direct लिख दो, बट ये किसके इक्वल हो जाएगा टू आई के, उसके हिसाब से कर लेना, या बाय टू ऐसे लिखना पड़ेगा आपको इसके लिए, ठीक है। अगर ये टू आई पे ही आप वर्क कर रहे हैं तो बाय टू और यहाँ से पाई बाय फोर आ जाएगा, तो अकॉर्डिंगली मतलब ठीक है। ये मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा कि कब दिमाग लगाना है इस चीज़ का, क्योंकि नीचे साइन कोस है, ऊपर साइन है, और जीरो से zero plus pi by two minus x, मैंने ये हर क्वेश्चन में सोचता हूँ मैं कि a plus b minus x लगा के देखूँ क्या, क्या फ़ायदा होगा। तो मैंने जैसे ही इसमें देखा a plus b minus x तो देखा कॉस साइन कॉस, मतलब डिनोमिनेटर सेम है, ऊपर कॉस आ गया है, दोनों को ऐड करूंगा तो साइन प्लस कॉस जो डिनोमिनेटर में है वही न्यूमरेटर में बनेगा। ये तो इंटरेस्टिंग है यार, सही है, ये तो फायदा हो जाएगा, बस लगा दिया। तो याद रखें एक एक स्टेप कि कब आपके दिमाग में ये चीज़ें क्लिक होनी चाहिए, इस टाइप से आपको करना है। वैसे प्रैक्टिस में इतनी करवा दूंगा कि अपने आप दिमाग में क्लिक होगा। All right, then pause the video and note it down fast.